सभी चातरों का अर्दिक स्वागत है कला हम एक्सराइज नंबर 1.1 को कर रहे थे उसके अंदर से हमारा जो फर्स्ट कोचन से हो गया था नेक्स दूसरा जो कोचन से हो क्या है थ्री और फॉर के बीच में छे परी में संक्या ग्याद कीजिए उससे एक पलस करके अर के रूप में संक्या रखना है कैसे यहाँ पर जो तीन और चार है इसको परी में संक्या के रूप में पहले तो चेंज करना है और अर के रूप में रखना है साथ क्योंकि यहाँ परी में संक्या कितनी पूचिये बीच में संख्या ग्यात करना है अतो हम हम घर में साथ रखेंगे यानि आपको जो तीन है उसको रखना है घर के रुप में साथ और यहाँ पर एक ऐसी संख्या रखना है कि भाग देने पर यह तीन आ जाए तो यहाँ पर देखिए तीन को मैं एट्जिस करता है तो यहाँ पर रखना है तो यहाँ पर रखना है तो यहाँ पर रखना है तो य यहां पर मैंने साथ को हर के रूप में ले लिया और यहां मुझे तीन लाना था इसलिए 21 रख दिया उपर क्योंकि साथ टिया 21 होता है यहांनी 21 के अंदर साथ का भाग जाएगा तो आ जाएगा तीन फिर इसी परकार इसी परकार फोर को भी चेंज करेंगे तो देखे फोर बराबर आ गया इसको भी मैं भर के रूप में साथ रखूंगा अब मुझे चार लाना है तो क्या रखना पड़ेगा यहां 28 क्योंकि 28 के अंदर साथ का भाग जाएगा तो वापस आजएगा चार उकुल मिला के मैंने तीन और चार को परीमे संख्या के रूप मैं एड़्चेस कर दिया 21 बटा साथ और 28 बटा साथ अब इजी ली मैं 21 बटा साथ और 28 बटा साथ के बीच में 6 परीमे संख्या लिख सकता हूं संख्या पन कौन सी है देखिए तीन और चार के बीच में परीमे संख्या लिखते वक्त क्या लिखोंगे 21 बटा साथ और 28 बटा साथ के बीच वाली संख्या है तो यहाँ पे सबसे पहले हाजेगी 22 बटा साथ देखो 21 के बाद में क्या आता है 22 बटा साथ आजाएगा फिर 23 बटा साथ फिर 24 बटा साथ 25 बटा साथ 26 बटा साथ और 27 बटा साथ देखिए 28 लास्ट है तो 28 से पहले-पहले 27 बटा साथ आ गया या नीचे हैं परीमे संख्या आपको मिल गए देखो है एक्जेक वान टू 2345 और 6 ओके तो इस टंग से आपको परीमे संख्या है वो बीच में दिकालना है फुल मिला कि इसमें द्यान रखने वाली बात क्या है कि जितनी भी परीमे संख्या आपको पूचा जाता है उसमें एक पलस करना है या आप मुझे 6 पूचा था तो मैंने हर के रुप में कितन सते ही जिली